Hello students, career point education के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की क्लास में हम साल 2020 में लॉन्च किए गए सभी सरकारी योजनाओं की बातें करेंगे। हम जानेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी योजनाएँ थी जो गवर्नमेंट के द्वारा साल 2020 में लॉन्च की गई, क्योंकि अब योजनाओं के क्वेश्चन हर परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो इसकी जानकारी हमको होना आवश्यक है। तो चलिए देखते हैं साल 2020 में लॉन्च किए गए सभी सरकारी योजनाएँ। तो सबसे पहले ही है आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना। तो केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कोविड संक्रमण काल से उबर रहे भारत में रोजगार को बढ़ावा देने के लिए 12 नवंबर 2020 को, कब? 12 नवंबर 2020 को नई योजना की शुरुआत की। इसे आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना का नाम दिया गया। उन्होंने खरीदारों और बिल्डरों के लिए आयकर में भी लाभ की भी घोषणा की थी। तो 12 नवंबर 2020 को आत्मनिर्भर रोजगार भारत रोजगार योजना की शुरुआत निर्मला सीतारमण के द्वारा की गई। मोदी सरकार ने कोरोना काल में रोजगार गंवाने वालों को फिर से रोजगार दिलाने के उद्देश्य से आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना शुरू करने की घोषणा की। इसके तहत नई भर्तियां करने वाले प्रतिष्ठानों को सब्सिडी दी जाएगी। इसका उद्देश्य नए रोजगार को प्रोत्साहन देना भी है। तो 12 नवंबर 2020 को आत्मनिर्भर भारत आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना शुरू की गई। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट योजना। तो pm swanidhi yojna, pm swanidhi yojna सरकार ने एक जून एक जून 2020 को कैबिनेट की मीटिंग के बाद pm swanidhi yojna शुरू करने की घोषणा की है। लॉकडाउन के कारण रेहड़ी पटरी लगाने वाले लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत का सामना कर, करना पड़ रहा है। pm swanidhi yojna का लाभ रेहड़ी पटरी वालों और छोटी मोटी दुकान लगाकर आजीविका चलाने वालों को मिलेगा। तो pm swanidhi yojna किसके लिए है? रेहड़ी पटरी वालों के लिए और छोटी मोटी दुकान लगाकर आजीविका चलाने वालों के लिए है pm swanidhi yojna. इसका मकसद रेहड़ी पटरी और छोटी दुकान चलाने वालों को सस्ता कर्ज देना है। यह कारोबार को शुरू करने में मदद करेगा। साथ ही साथ यह लोन बेहद आसान की शर्तों के साथ दिया जाएगा। इसमें किसी गारंटी की आप जरूरत नहीं होगी। इस योजना से शहरी इलाकों के ऐसे 50 लाख से अधिक कारोबारियों को लाभ पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है pm swanidhi yojna के तहत। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट योजना कौन सी है। तो ऑपरेशन ग्रीन योजना। कोरोना संक्रमण के चलते उद्यानिकी की खेती करने वाले कृषकों को आर्थिक नुकसान से बचाने के उद्देश्य से केंद्र सरकार द्वारा ऑपरेशन ग्रीन योजना के दायरे को बढ़ाया गया। ऑपरेशन ग्रीन योजना के दायरे को बढ़ाया गया। ऑपरेशन ग्रीन योजना के तहत परिवहन सब्सिडी को इसके पहले किसान रेल योजना पर लागू किया गया था, जो 12 अक्टूबर 2020 से प्रभावी हुई थी। तो केंद्र सरकार के खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत ऑपरेशन ग्रीन योजना संचालित <clears throat> की गई है। इसके तहत उत्पादकों को फल सब्जियों का उचित मूल्य दिलाने के लिए 500 करोड़ का प्रावधान किया गया। इस योजना में आलू, प्याज, टमाटर के साथ साथ अन्य विभिन्न प्रकार के फलों और सब्जियों को भी शामिल किया गया है। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट योजना, आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार योजना। आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार। तो प्रधानमंत्री मोदी ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मौजूदगी में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस योजना की शुरुआत की थी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूपी में 30 लाख से अधिक प्रवासियों की वापसी और लॉकडाउन के दौरान काम बंद होने से बेरोजगार हुए कामगारों के समायोजन के लिए अफसरों से व्यापक कार्य योजना बनाने को कहा था। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपने संबोधन में कहा कि हमने अपने जीवन में उतार चढ़ाव देखे हैं, सामाजिक जीवन में कई तरह की कठिनाई आती हैं। किसी ने नहीं सोचा था कि पूरी दुनिया पर एक साथ इतना बड़ा संकट आएगा, ऐसा संकट जिसमें चाह कर भी लोग मदद नहीं कर पा रहे। इसके लिए केंद्र सरकार ने पाँच पचास पचास हज़ार करोड़ रुपए बजट का रखा है। तो आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार योजना मोदी, प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा उत्तर प्रदेश सरकार या उत्तर प्रदेश के लिए शुरू की गई है आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान योजना। क्लियर। चलिए देखते हैं आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना। तो यह योजना जो है निम्न मध्यम आय वर्ग के लोग दो प्रतिशत आर्थिक ब्याज आर्थिक ब्याज पर बैंकों से दो लाख रुपए, एक लाख रुपए की गारंटी मुक्त ऋण ले सकते हैं। तो आत्मनिर्भर गुजरात सहाय के तहत एक लाख रुपए गारंटी मुक्त ऋण लेने की सुविधा प्रदान की गई है। उसके लिए दो प्रतिशत का वार्षिक ब्याज ब्याज लगाया जाएगा। इस योजना का मुख्य उद्देश्य लोगों को सामान्य जीवन शुरू करने में मदद करना है जो कोविड नाइन्टीन लॉकडाउन के चलते प्रभावित हुआ है। आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना के तहत ऋण देने वाले बैंकों को छः प्रतिशत ब्याज का भुगतान सरकार द्वारा किया जाएगा। इसका उद्देश्य छोटे व्यापारी और मध्यम या निम्न आय वर्ग के लोगों को, समाज के लोगों की सहायता करना है। तो ये कौन सी योजना? आत्मनिर्भर गुजरात सहाय योजना। क्लियर। अब नेक्स्ट है matsya sampada yojna. इस योजना का मुख्य मकसद किसानों की आय दोगुनी करने के सरकार के लक्ष्य के तहत मत्स्य पालन क्षेत्र का निर्यात बढ़ाना है। तो matsya sampada yojna का जो लक्ष्य है वो मत्स्य पालन क्षेत्र में उत्पादन को बढ़ाना है। प्रधानमंत्री ने इस अवसर पर स्वयं सहायता समूहों से जुड़ी महिलाओं और किसानों से बातचीत भी की। इस योजना की शुरुआत कहाँ से हुई? बिहार से की गई है। matsya sampada yojna की शुरुआत कहाँ से की गई है? बिहार राज्य से की गई है। क्लियर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि हमारा प्रयास है कि मछली पालन, डेयरी से जुड़े काम के जरिए किसानों की आय को दोगुना किया जाए। उन्होंने कहा कि मछली पालन की योजना में बीस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक खर्च किए जाएंगे। समुद्र से लेकर तालाब तक मछली पालन पर जोर देने के लिए व्यापक योजना पर काम चल रहा है। तो matsya sampada yojna. क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, vivad se viswaas yojna. vivad se viswaas yojna केंद्र सरकार को अब तक पैंतालीस हज़ार आठ सौ पचपन मामलों में विवाद से विश्वास नामक प्रत्यक्ष कर विवाद समाधान योजना के माध्यम से बहत्तर हज़ार चार सौ अस्सी करोड़ रुपए की कर राशि हासिल हो चुकी है। इन मामलों से आयकर विभाग द्वारा मांग की गई कि कुल आयकर राशि लगभग एक दशमलव बत्तीस लाख करोड़ रुपए है। यह योजना विभिन्न कर मामलों के समाधान के लिए, तो विश्वास से vivad se viswaas yojna जो है वह विभिन्न कर मामलों के समाधान के लिए शुरू की गई है। किसके द्वारा शुरू की गई? केंद्र सरकार के द्वारा शुरू की गई है और यह ऐसे करदाताओं के लिए फ़ायदेमंद है जिनके खिलाफ आयकर विभाग ने किसी उच्च मंच पर अपील की है। क्लियर। तो vivad se viswaas yojna की शुरुआत केंद्र सरकार के द्वारा शुरू की गई है। अगला है PM vani yojna. तो PM vani yojna केंद्र सरकार ने 9 दिसंबर 9 दिसंबर 2020 को दूरसंचार विभाग को देश भर के public data office PDO public data office के जरिए सार्वजनिक रूप से वाईफाई सेवा प्रदान करने का नेटवर्क तैयार करने के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस सेवा को पीएम वाणी के नाम से जाना जाएगा। किस नाम से? पीएम वाणी के नाम से जाना जाएगा। सरकार ने देश भर में ब्रॉडबैंड इंटरनेट पहुंच के विस्तार के लिए public data office public data office के जरिए सार्वजनिक वाईफाई नेटवर्क की स्थापना को मंजूरी दे दी है। कोई छोटी दुकान या साझा सेवा केंद्र भी पीडीओ हो सकते हैं, पब्लिक डेटा ऑफिस हो सकते हैं। तो केंद्र सरकार ने PM vani yojna हाल ही में शुरू की है। उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना। केंद्र सरकार ने 11 नवंबर 2020 को भारत की विनिर्माण क्षमताओं और निर्यात को बढ़ाने के लिए, किसके लिए? विनिर्माण क्षमताओं और निर्यात को बढ़ावा देने के लिए फार्मास्यूटिकल दवाओं, ऑटो कंपोनेंट्स या ऑटोमोबाइल सहित 10 प्रमुख क्षेत्रों के लिए उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन, उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन को मंजूरी दी है। इस पीएलआई योजना के तहत, प्रोत्साहन लिंक्ड योजना के तहत जिन 10 क्षेत्रों को कवर किया जाएगा वे प्रौद्योगिकी गहन, कार्यनीतिक और भारत में रोजगार सृजन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो हाल ही में उत्पादन लिंक्ड प्रोत्साहन योजना 11 नवंबर को केंद्र सरकार के द्वारा शुरू की गई है। इसके अंतर्गत निर्यात को बढ़ावा देना, विनिर्माण क्षमताओं को बढ़ाना, फार्मास्यूटिकल दवाओं, ऑटोमोबाइल कंपोनेंट, इन प्रमुख 10 क्षेत्रों को शामिल किया गया है। क्लियर। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने मीडिया मीडिया ब्रीफिंग के दौरान बताया कि हमारी अर्थव्यवस्था में यह कमी है कि भारत में विनिर्माण जीडीपी का केवल 16% है। यह पीएलआई योजना भारत में निर्माताओं को विश्व स्तर पर प्रतिस्पर्धी बनाएगी, साथ ही साथ निवेश आकर्षित करेगी और इसके परिणामस्वरूप हमारा निर्यात बढ़ेगा। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट योजना, प्रधानमंत्री कुसुम योजना। कौन सी योजना? प्रधान प्रधानमंत्री कुसुम योजना। तो ऊर्जा मंत्रालय द्वारा प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा, किसान ऊर्जा सुरक्षा और उत्तम महान महाभियान, उत्तम महाभियान प्रधानमंत्री कुसुम के विस्तार को आदेश के आदेश जारी किए गए हैं। इसके अनुसार योजना का लक्ष्य वर्ष दो हज़ार बाईस तक 30.8 गीगावाट की सौर क्षमता प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ाया गया है। यह लक्ष्य चौंतीस हज़ार पैंतीस करोड़ रुपए की संशोधित केंद्रीय वित्तीय सहायता के लिए हासिल किया जाएगा। भारत के किसानों को सौर पंप, ग्रिड से जुड़े सौर ऊर्जा और अन्य नवीकरणीय बिजली संयंत्रों को स्थापित करने में मदद करने के लिए योजना शुरू की गई है। कौन सी योजना शुरू की गई है हाल ही में? प्रधानमंत्री कुसुम योजना। किसके लिए शुरू की गई? किसानों को सौर पंप, ग्रिड से जुड़े सौर ऊर्जा और अन्य नवीकरणीय बिजली संयंत्रों को स्थापित करने में मदद करने के लिए योजना की शुरुआत की गई है। प्रारंभ में इस योजना का लक्ष्य वर्ष 2022 तक पच्चीस हज़ार सात सौ बीस मेगावाट सौर ऊर्जा प्राप्त करना था। यह आगामी 25 वर्षों की अवधि के लिए ग्रामीण भूमि मालिकों की आय को स्थिर करेगी। यह लक्ष्य वर्तमान में संशोधित करके चौंतीस हज़ार पैंतीस करोड़ रुपए किया गया है। क्लियर। प्रधानमंत्री कुसुम योजना। नेक्स्ट है aayusmaan sahakaar yojna. आयुष्मान सहकार योजना।
तो इस योजना के अंतर्गत एनसीडीसी सहकारी समितियों को दस हज़ार करोड़ रुपए का ऋण बांटा जाएगा और समितियाँ उससे स्वास्थ्य सुविधाएँ स्थापित करेंगी। सरकारी चिकित्सा तंत्र को मजबूती प्रदान करने के साथ साथ सरकार ने सहकारी संस्थाओं को भी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल खोलने की अनुमति देने का फैसला किया है। तो एनसीडीसी सहकारी समितियों को दस हज़ार करोड़ रुपए का ऋण बांटने की योजना बनाई गई है। Ayushman Sahakar scheme hospital, health care और एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर की स्थापना, आधुनिकीकरण, विस्तार, मरम्मत, रिनोवेशन को कवर करेगी। राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम ने अगले कुछ वर्षों में इसके लिए दस हज़ार करोड़ रुपए कर्ज देने की घोषणा की है। तो आयुष्मान सहकार योजना हाल ही में केंद्र सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। क्लियर? चलिए देखते हैं नेक्स्ट, swamitwa yojna. कौन सी? स्वामित्व। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 11 अक्टूबर 2020 को 11 अक्टूबर 2020 को लोकनायक जयप्रकाश नारायण और नानाजी देशमुख की जयंती पर swamitwa yojna की शुरुआत की है। प्रधानमंत्री ने इस मौके पर कहा कि आज हमारे पास एक अधिकार है, एक कानूनी दस्तावेज है कि आपका घर आपका है और आपका ही रहेगा। तो swamitwa yojna जो है कानूनी, एक कानूनी दस्तावेज के माध्यम से आपका घर आपका ही रहेगा, इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए swamitwa yojna की शुरुआत की गई है जयप्रकाश नारायण और नानाजी देशमुख की जयंती के उपलक्ष्य में। क्लियर। swamitwa yojna पंचायती राज मंत्रालय की योजना है। किसी में योजना यह है? पंचायती राज मंत्रालय की योजना है, जिसे 24 अप्रैल 2020 को राष्ट्रीय पंचायती दिवस पर इसकी शुरुआत की थी प्रधानमंत्री जी ने। योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में घरों के मालिकों को अधिकार संबंधी रिकॉर्ड से संबद्ध संपत्ति कार्ड उपलब्ध कराना है। इसके दायरे में लगभग छः दशमलव छः दो लाख गांव आएंगे। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट योजना पे, indira rasoi yojna। बहुत इंपॉर्टेंट योजना है राज्य राजस्थान सरकार की, राज्य सरकार की। राजस्थान सरकार ने 20 अगस्त 2020 को indira rasoi yojna की शुरुआत की। राजस्थान सरकार ने पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी, स्वर्गीय राजीव गांधी की जयंती के मौके पर 20 अगस्त 2020 को indira rasoi yojna की शुरुआत की है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कोई भूखा नहीं सोए, कौन? कोई भूखा नहीं सोए सोच के तहत वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस योजना की शुरुआत की गई है। indira rasoi yojna. इस योजना का मुख्य उद्देश्य जरूरतमंद लोगों को दो समय का शुद्ध पौष्टिक भोजन रियायती दर पर उपलब्ध कराया जाना है। योजना के संचालन में स्थानीय गैर सरकारी संगठनों अर्थात एनजीओ की भागीदारी सुनिश्चित की जाएगी। साथ ही साथ सूचना प्रौद्योगिकी की सहायता से प्रभावी तरीके से निगरानी होगी indira rasoi yojna की। इसका क्या उद्देश्य है? कोई भूखा नहीं सोए। चलिए नेक्स्ट योजना कौन सी है? तो national digital health mission, national digital health mission. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के मौके पर ऐतिहासिक लाल किले के प्राचीर से लगातार सातवीं बार राष्ट्र को संबोधित किया है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार सात बार राष्ट्र को लाल किले से संबोधित कर चुके हैं और कई बातों का जिक्र किया। इसमें से एक नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन है। कौन सी?
नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। उन्होंने कहा कि कोरोना वायरस के कालखंड में आत्मनिर्भर भारत की सबसे बड़ी सीख स्वास्थ्य क्षेत्र में ने सिखाई है। नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के तहत एक विशेष कार्ड जारी किया जाएगा। ये कार्ड आधार कार्ड की तरह ही होगा और इस कार्ड के जरिए मरीज के निजी मेडिकल रिकॉर्ड का पता लगाया जा सकेगा। प्रधानमंत्री ने कहा, national digital health mission, national digital health mission Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की तर्ज पर ही कार्य करेगा। नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। तो 30 जून 2020 को राष्ट्र को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने गरीब कल्याण अन्न योजना की शुरुआत की है। साथ ही साथ इसे नवंबर तक बढ़ाए जाने की घोषणा भी की है। इस योजना के तहत 80 करोड़ लोगों को 5 किलो गेहूं या चावल मुफ्त मिलेगा। प्रधानमंत्री बनने के बाद से अब तक पीएम मोदी ने देश को तेरह बार संबोधित कर चुके हैं। केंद्र सरकार द्वारा प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत 26 मार्च 20 को 21 दिन के लॉकडाउन को ध्यान रखते हुए गरीब जनता को कोई समस्या न आए, इसके लिए आरंभ की है किसान गरीब कल्याण प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत देश के 80 करोड़ ग्रामीण लोगों या गरीब लोगों को हर महीने मुफ्त में पाँच किलो गेहूं या चावल दिया जाना निश्चित किया गया है। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण कल्याण योजना को अब नवंबर तक बढ़ा दिया गया है। ठीक, तो ये थी हमारी आज की क्लास जिसमें हमने बताया कि 2020 में कौन कौन सी योजनाएं हमारी केंद्र सरकार या किसी विशेष राज्य सरकार के द्वारा शुरू की गई हैं। चलिए इसी प्रकार से 2020 में और कौन सी इस कुछ विशेष चीज़ें आई हैं उसको हम अपने चैनल पर लेकर आएंगे, क्योंकि ये सब चीज़ें परीक्षाओं के पर्पज़ से, आगामी परीक्षा जो होने वाली है उसके पर्पज़ से बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो पीएससी हो, चाहे एसएससी हो, चाहे यूपीएससी हो या फिर कोई भी स्टेट गवर्नमेंट की कोई भी जॉब हो। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में, तब तक चैनल साथ बने रहिए। वीडियोज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, bell icon प्रेस कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ की अपडेट आपको मिलती रहे। Okay, thank you.